तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। बाय the way, आज हम लोग बात करने वाले हैं ये pam चौरासी जीरो तीन जो module हम लोग खरीदते हैं, इसमें से जब स्पीकर हम लोग सॉन्ग बजाते हैं तो noise आने लगता है, noise कैंसिल ही नहीं होता है। मैं तो यहाँ पे ब्लूटूथ किट ऐड किया हूँ, बट जो भी लोग ऑडियो जैक ऐड करते हैं उनका, या फिर जो भी ब्लूटूथ किट भी यूज करते हैं उनका भी noise आने लगता है। तो इसका ही सोल्यूशन आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो बहुत सारे कमेंट्स पे मैंने ये वीडियो बनाया है। तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों का कमेंट पे ही मैं वीडियो बना रहा हूं और और मैंने रिसर्च भी किया है इस पर। तो सबसे पहले बात कर ले तो आपको ये वाला जो pam चौरासी जीरो तीन में module है, इसमें से मैंने आईसी निकाल दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। दोनों में आपको डिफरेंस दिख ही रहा होगा। इसमें जो है कैपेसिटर्स छोटे छोटे हैं, इसके बजाय देख सकते हैं आप लोग दोनों पास पास ही हैं, बट कैपेसिटर देख सकते हैं आप लोग, इसका कैपेसिटर बड़ा है और इसका कैपेसिटर छोटा है, क्योंकि इसको मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था और इसको मैं ऑफलाइन परचेज़ किया हूँ। तो आप कभी भी परचेज़ कीजिए ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो आप मतलब कैपेसिटर को देख लीजिए कि बड़ा है या छोटा। छोटा होगा तो आप वॉल्यूम ही बढ़ाएंगे तो मतलब आवाज़ फटने लगता है, ऐसा मतलब सब कमियां आने लगती हैं। तो ये सब इस छोटे कैपेसिटर्स की वजह से होता है। आईसी बढ़िया होती है, इसलिए मैंने इस आईसी को निकाल लिया है और दूसरे मतलब ऐसे ही किट में फिट कर दिया है। इसमें जो कैपेसिटर्स होते हैं ये छोटे छोटे हैं, इसलिए मतलब ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ाने पर भी आवाज़ फटने लगते हैं। तो बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली ऐसा module ख़रीदना चाहिए। इसका तो कोई सोल्यूशन नहीं है। आप सॉल्यूशन में आप ये कर सकते हैं कि ये देख सकते हैं मैंने यूज किया है ten volt ten volt thousand M H का मैंने यूज़ किया है। इसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ जूम करके, जो कि आप लोग देख रहे हैं टेन वोल्ट थाउजेंड माइक्रोफेराडे का मैंने यूज किया है इसमें कैपेसिटर। तो आप भी यूज कर सकते हैं, जिससे मतलब noise नहीं आता है, आवाज़ जल्दी फटना फटता नहीं है और बेस बना रहता है इसमें। तो बेटर रहता है आप बड़ा कैपेसिटर वाला खरीदिए। आपके सामने है सॉल्यूशन, देख सकते हैं आप लोग। इससे बेटर आपको कोई नहीं अच्छे से समझा सकता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। और आप कभी भी pam चौरासी जीरो तीन module यूज करें तो एक कैपेसिटर यूज ज़रूर करें। वो दस वोल्ट पाँच वोल्ट से ऊपर होना चाहिए। पाँच वोल्ट का भी हो सकता है, दस वोल्ट और सोलह वोल्ट का भी हो सकता है, तो मतलब पच्चीस पच्चीस वोल्ट का भी हो सकता है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे वीडियोज़ के लिए। और कुछ समझ ना आया हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, कोई भी दिक्कत हुई होगा तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा या फिर आंसर आपको कमेंट में ही दे दूंगा। तो thank you for watching this video guys.